स्वयम का बचाव करने के लिए कभी दुसरों पर दोसा रोपाण नहीं करना चाहिए क्योंकि समय के पास सत्य को प्रकट करने का अपना तरीका है इंसान का सबसे सच्चा मित्रत दूख है जब तक साथ रहता है बहुत सबक सिखाता है और जब छोड़ कर जाता है तब सुख अवश्य दे कर जाता है जिन्दगी में कभी किसी को बेकार नहीं समझना चाहिए क्योंकि जब गड़ी बंद पड़ी होती है तब भी दिन में दो बार सही समय बताती है कौन क्या कर रहा है और क्यों कर रहा है यदि इस बात से दूर रहोगे और सिर्फ अपने काम से मतलब रखोगे तो जीवन में बहुत आगे जाओगे हमेशा खुद को विशिश समझ कर जीना सुरू करना चाहिए क्योंकि ब्रमान ने इस दर्दी पर किसी को फालतो बना कर नहीं बेजा है खुद की प्रगती में इतना वक्त लगा देना चाहिए कि किसी और की निंदा करने का वक्त ही ना रहे हमेशा काविले तारिफ होने के लिए वाकी फे तकलिफ भी होना पड़ता है जो दर्द आज सहे रहे हो आगे चल कर वही तुमारी ताकत बनेगा जो लोग आपकी बुराई करते हैं उन्हें करने दो क्योंकि बुराई वही करते हैं जो आपकी बरोवरी नहीं कर सकते खबी भी सुनी सुनाई बातों पर यकिन मत किजिए क्योंकि हर बात के तिन पहलो होते हैं उनका आपका और सच